नमस्कार, मैं अमृता पांडे, आप देख रहे हैं The Bihar Top. आइए जान लेते हैं बिहार में मौसम का मिजाज कैसा होगा, साथ ही ठंड की स्थिति क्या होगी, तापमान कैसा होगा। मौसम विभाग ने नए साल को लेकर नया अलर्ट जारी किया है, जिसमें बारिश की संभावना बताई है। तो आइए पूरी खबर आपको बताते हैं। बिहार में 27 दिसंबर को मौसम आमतौर पे साफ और धूप खिली रहेगी। अधिक तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान जो है 14 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। सुबह के समय हल्की ठंड महसूस हो सकती है, लेकिन दोपहर से आमतौर पर धूप खिल जाएगा। पटना में अधिकतम तापमान 27 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 14 डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। शेष बिहार के अन्य जिले में मौसम आमतौर पे धूप रहेगा और खिला भी रहेगा। अधिकतम तापमान 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की संभावना है। न्यूनतम तापमान 12 डिग्री सेल्सियस से 16 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगी। मौसम विभाग के वैज्ञानिक ने बिहार में 2 से 4 जनवरी के बीच बारिश होने की भी संभावना जताई है। इतना ही नहीं, नए साल की शुरुआत में कड़ाके की ठंड भी पड़ने की संभावना है। दिसंबर में महज पाँच दिन बचे हुए हैं, फिर भी मौसम एकदम से सही है। बिहार में अभी भी भीषण ठंड नहीं पड़ रही है, यहाँ तक कि कोहरे का भी नामो निशान देखने को नहीं मिला है। जबकि दिल्ली समेत उत्तर भारत के कई राज्यों में मंगलवार की सुबह घना कोहरा छाया रहा। दिल्ली के पालम सहित कई क्षेत्रों में विजिबिलिटी जीरो रही। खराब मौसम के कारण सोमवार की सुबह दिल्ली एयरपोर्ट से आठ उड़ानों को परिवर्तित कर दिया गया। आपको बता दें कि 30 दिसंबर तक मौसम के तापमान में उतार चढ़ाव जारी रहेगा। 29 दिसंबर तक
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान perfection IAS, Kumar tower, Boring Road, Patna.
आसमान में कुहासा रहने की भी संभावना है। कृषि वैज्ञानिक केंद्र सीरीज के मौसम वैज्ञानिक अनुपम कुमार चौबे ने बताया कि मौसम के पूर्वानुमान के अनुसार आगामी पाँच दिनों तक 27 से लेकर 31 दिसंबर तक अधिकतम तापमान का क्रमशः 25.5 डिग्री से 26.5 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। वहीं न्यूनतम तापमान की बात करें तो 11.5 से 12.5 डिग्री के बीच रहने की संभावना है। बता दें आपको कि सोमवार को मोतिहारी में अधिकतम तापमान 30 डिग्री सेल्सियस, पटना में 27 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके अलावा पिछले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में भी लगातार गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विज्ञान केंद्र के मुताबिक सोमवार को सबसे कम न्यूनतम तापमान सबौर में दर्ज किया गया, जो कि 10.5 डिग्री सेल्सियस था, जबकि सबसे अधिक न्यूनतम तापमान मुजफ्फरपुर में 15.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। राज्य का औसतन अधिकतम और न्यूनतम तापमान 13 डिग्री अधिकतम और 27 डिग्री न्यूनतम रहने की संभावना है।
मौसम वैज्ञानिक अनूप कुमार चौबे ने किसानों को खासकर सलाह दी है कि धान की फसल की कटाई को कंप्लीट करें और सुरक्षित जगह पर भंडारा लगा लें। साथ ही जल्द से जल्द रबी फसल की बुआई भी कर लें, वरना बारिश से मौसम के बदलाव से फसल खराब हो सकती है। आपको बता दें कि बिहार में मौसम अब परिवर्तन के दौर पे है और साथ ही मौसम विभाग ने बड़ा अलर्ट जारी किया है। जनवरी महीने में, मतलब कि नए साल की शुरुआत में ही बारिश की संभावना है। दो से चार तारीख के बीच में बिहार के कई जगहों पे बारिश हो सकती है। साथ ही मौसम विभाग ने बड़ा अलर्ट जारी किया है। किसानों को खासकर सलाह दिया गया है कि आपकी फसल जो है उसको सुरक्षित आप भंडारण कर लें, वरना बारिश में आपकी फसल भी खराब हो सकती है। तो फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। तमाम ऐसे वीडियो के लिए The Bihar Top को फॉलो करें। अगर हमारे वीडियो को यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर फेसबुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को भी फॉलो करें। धन्यवाद।